तो भाई यहाँ पर देख सकते हो मेरा e mudra loan का जो कि फॉर्म मैंने फिल कर चुका हूँ और यहाँ पर जो कि मैं प्रूफ के लिए आपको दिखा रहा हूँ, ये मेरा जो कि मुद्रा का जो कि लास्ट एंड फाइनल सबमिट वाला फॉर्म था। Then दोस्तों मैं आपको क्रेडिट वाला ये ऑप्शन दिखा देता हूँ। जैसे कि दोस्तों ये मुझे ये मंथली ई एम आई ग्यारह सौ छब्बीस रुपये जो कि मुझे पे करना पड़ेगा और यहाँ पर मुझे नाइन पॉइंट फाइव परसेंट का जो कि इंटरेस्ट लगती है। और दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो सिक्सटी मंथ मुझे ई एम आई पे करने के लिए पड़ेगा। Then दोस्तों मैं आपको क्रेडिट का जो कि यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, जो कि मेरा ये देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर मेरा जो कि पचास हजार रुपये सेविंग अकाउंट में क्रेडिट हुआ है। यहाँ पर देख ही सकते होंगे मैंने जो कि online S B I online net banking से ये स्टेटमेंट करा हुआ है, ये कोई फेक नहीं है भाई। यहाँ पर retail dot online S B I dot S S B I लिखा गया है और यहाँ पर मेरा जो कि लोन अकाउंट है। तो दोस्तों आप सभी लोग जो कि e mudra loan apply कर सकते हो, आप एक CSC भी लिए तो भाई आपके लिए तो बहुत बड़ा गुड न्यूज है, क्योंकि दोस्तों ये वाला लोन अप्लाई करके आप किसी को भी जो कि दिला सकते हो और भाई अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो। क्योंकि भाई सभी लोगों को इसका लोन अप्लाई करने का प्रोसेस के बारे में पता नहीं है। जो लोग भी यहाँ पर अप्लाई करते हैं उनका जो कि please try again some time लिखता है, किसी का एरर आ जाता है, किसी का जो कि आगे बढ़ती ही नहीं है। तो भाई आज की वीडियो में आपको कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा, क्योंकि भाई मुझे लोन मिला है, मुझे अप्रूव हुआ है और मैंने कंप्लीट जो कि अपने मोबाइल फ़ोन पर किया था और कैसे किया था, क्या प्रोसेस था, कैसे करने से एक लोन मिलेगा इंस्टेंटली, वो मैं आपको जो कि इस वीडियो के माध्यम से कंप्लीट बताऊंगा। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर इंस्टेंट हमें लोन मिल जाती है, वो भी दो या तीन मिनट में हमारा अकाउंट में क्रेडिट हो जाती है। और मैंने जो कि आपको लाइव प्रूफ भी दिखा दिया कि मेरे अकाउंट पर पैसा आ चुका है और मैंने जो कि उससे खर्च भी कर चुका हूँ और भाई मैं मंथली ईएमआई अभी पे भी कर रहा हूँ। तो भाई सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, आप एक CSC भी लिए तो भाई आपको जो कि आपका सेंटर पर एक बैनर लगा लेना है कि भाई हाँ हमारे यहाँ सेंटर पर जो कि e mudra loan apply हो रही है। क्योंकि भाई सभी को पता है सीएससी सेंटर में बहुत लोग आते हैं, तो भाई उसके माध्यम से आपको उसके माध्यम से आप जो कि दोस्तों किसी का लोन अप्लाई करके देते हो तो भाई समझ सकते हो लोन अप्लाई करके देने से क्या कमीशन मिलती है, क्या थोड़ी बहुत कमाई हो सकती है, वो आपको ही पता है। क्योंकि भाई ये जो e mudra loan है ये फुल्ली तरीके से ऑनलाइन प्रोसेस है, यहाँ पर आपको बैंक विजिट करना नहीं पड़ती है, कुछ भी डॉक्यूमेंट अपलोड करना नहीं पड़ती है, बस ऑनलाइन पर ही सब कुछ हो जाती है। तो चलिए जान लेते हैं प्रोसेस क्या रहती है। तो भाई सबसे पहले तो हमने जो कि डिस्क्रिप्शन पर telegram का लिंक दिया है, वहां पर जो कि आपको ज्वाइन होना है, वहां पर लिंक मिल जाएगा, वो वाला लिंक पर क्लिक करके आपको सीधे इस वाली वेबसाइट पर रिडायरेक्ट हो जाना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो कि proceed for e mudra loan का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है और यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश में जो कि इसके बारे में बता दिया गया है क्या प्रोसेस रहती है, क्या जो कि यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्वालिटी रहती है, सब कुछ यहाँ पर बता देगा। जैसे कि दोस्तों instant availability of loan up to पचास हज़ार रुपये आपको जो कि इंस्टेंट मिल जाती है। यहाँ पर कोई भी आपको बैंक विजिट या कोई भी डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए नहीं पड़ती है। आपका जो कि सेविंग अकाउंट या करंट अकाउंट होना चाहिए, उसका ब्रांच डिटेल। देन दोस्तों यहाँ पर आपको दोस्तों जो कि यहाँ पर लिखा गया है proof of business start date and address आपको देना पड़ेगा। देन दोस्तों आपका यू I D I का Aadhaar number should be update in account, मतलब दोस्तों जिसका भी आप अप्लाई कर रहे हो या आपका अप्लाई कर रहे हो तो दोस्तों आपका जो पासबुक में आपका आधार कार्ड लिंक होना चाहिए, अपडेट होना चाहिए। और आप एक जो कि कम्युनिटी डिटेल देना है, जैसे कि general, S T, S C, O B C जो भी हो, माइनॉरिटी। उसके बाद दोस्तों आपका जो अदर इन्फॉर्मेशन है जो कि यहाँ पर लिखा गया है, लाइक अपलोडिंग जीएसटी है तो दे सकते हो, या जो भी आधार है तो वो दे सकते हो, नहीं है तो आपको यहाँ पर मैंडेटरी नहीं है। देन दोस्तों आपको प्रूफ ऑफ शॉप, जो कि आप बिजनेस लोन यहाँ पर कर सकते हो, आपको ऐसे नहीं कि पर्सनल लोन मिलती है, आप पैसा को बिजनेस में लगाओ या पर्सनल यूज में लगाओ वो कोई दिक्कत नहीं है, बट आपको यहाँ पर बिजनेस लोन ही मिलती है, ये आपको ध्यान देना है। देन दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पर बता दिया गया है क्या केवाईसी प्रोसेस रहती है, जैसे कि मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। यहाँ पर आपका आधार नंबर जो कि मैं आपको बता देता हूँ। पहली बात तो ये है कि आपका पान कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, आपका पासबुक में मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, वो भी एक ही मोबाइल नंबर आपका तीनों चीज़ में लिंक होना चाहिए, ये आपको ध्यान देना है। देन आपका जो पासबुक में आपका आधार कार्ड लिंक होना चाहिए, वो आपको ध्यान देना है। पान कार्ड लिंक होना चाहिए, अपडेट होना चाहिए, तब जाके आपको ये वाला बिजनेस लोन पचास हज़ार रुपये इंस्टेंट मिलेगा, ये आपको ध्यान देना है, समझ रहे हो। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ओके पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर मेन डैशबोर्ड खोल के आ जाती है। आपका जो भी लैंग्वेज है वो सिलेक्ट कर सकते हो, फिलहाल मैं अभी इंग्लिश में सिलेक्ट कर रहा हूँ। देन दोस्तों आपको प्रोसीड पर क्लिक करना है और यहाँ पर आ जाती है फुल्ली तरीके से ऑप्शन, जिसमें कि दोस्तों आपका मोबाइल नंबर डालना है और यहाँ पर कैप्चा डाल के वेरीफाई कर लेना है। आपका जो मोबाइल नंबर है वो कंप्लीट तरीके से वेरीफाई हो जाएगा। वेरीफाई होने के बाद दोस्तों नेक्स्ट ऑप्शन खोल के आती है आधार, वहाँ पर आपको आधार नंबर देना है और आधार नंबर दे के दोस्तों आपका जो आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक है उसी नंबर पर एक ओटीपी जाएगा सिक्स डिजिट का, उसको वेरीफाई करके दोस्तों यहाँ पर आपका जो अकाउंट नंबर है एसबीआई का, वो अकाउंट नंबर आपको यहाँ पर फिल करना है पूरी तरीके से। फिल करने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो भी अमाउंट, मतलब दस, बीस, चालीस, पचास, जो भी आप जो कि अप्लाई करना चाहते हो वो आपको फिल करना है। देन दोस्तों आपको यहाँ पर प्रोसीड का ऑप्शन खोल के आ जाएगा, यहाँ पर आपको प्रोसीड करना पड़ेगा। उससे पहले मैं आपको दोस्तों एक मेन चीज़ बता देता हूँ जिसके माध्यम से बहुत लोग यहाँ पर फेल कर जाते हैं। जितने लोग भी यहाँ पर सब कुछ फिल करने के बाद दोस्तों प्रोसीड करते हैं तो उनका please try again some time लेके आ जाती है, क्योंकि भाई वो लोग गलती कर देते हैं। क्या गलती करते हैं मैं आपको बता देता हूँ। देखो भाई, ये लोन को अप्लाई करने के लिए आपको मन चाहे टाइम में आप अप्लाई कर नहीं सकते हो। जैसे कि मैं आपको अभी बता रहा हूँ, अभी कर दोगे, या जो कि जब मर्जी चाहे तब कर दोगे तो भाई यहाँ पर लोन नहीं मिलती है। पहले आपको कम्प्लीटली जो कि सब कुछ डॉक्यूमेंट वेरीफाई कर लेना है, जैसे कि आपका लिंक है या नहीं, सब कुछ आपका अकाउंट चल रही है नहीं, पान कार्ड आधार कार्ड सब कुछ सही है या नहीं, आपका नाम में करेक्शन हुआ है या आपका account PAN card Aadhaar card में सब कुछ सेम स्पेलिंग का नेम है कि नहीं, सब कुछ देख लेना है। एड्रेस में कोई गलती तो नहीं है आपका आईडी प्रूफ में, एड्रेस प्रूफ में या आपका पासबुक में कोई एड्रेस में चेंज है कि नहीं, ये सब कुछ डिटेल में वेरीफाई करना है। जैसे कि आपका पान कार्ड में सेम होना चाहिए, आधार कार्ड में, देन आपका पासबुक में सही होना चाहिए, तब जाके दोस्तों यहाँ पर ऑनलाइन प्रोसेस में आपको अप्रूवल मिलती है। देन दोस्तों आपको क्या करना है, उसके बाद दोस्तों सब कुछ सही है, मोबाइल नंबर लिंक है, तो दोस्तों आपका ट्रांजैक्शन हिस्ट्री देखना है कि आपका महीने में कितना ट्रांजैक्शन हो रही है और आपका अकाउंट क्या मेंटेनेंस चल रही है। ऐसा नहीं कि आप कुछ ट्रांजैक्शन ही नहीं करते हो, आपका अकाउंट वैसे ही रहते हो, तो भाई वो भी लोन नहीं मिलती है। क्योंकि भाई जो ऑनलाइन एसबीआई बैंक को पता तो चले कि आपका अकाउंट में कितना कारोबार होती है, तब जाके आप पैसा बांध पाओगे ना, मतलब इस ईएमआई जो कि आप पे कर पाओगे ना। नहीं तो भाई उनको पता चलेगा तो भाई इसका अकाउंट में तो कुछ कारोबार ही नहीं हो रही है, कुछ ट्रांजेक्शन नहीं हो रही, तो भाई इस इसे हम लोन देके ये कैसे पे करेगा, ये लोन तो ले जाएगा बट हमें पे कैसे करेगा, इसका अकाउंट में तो कुछ भी ट्रांजेक्शन हुआ नहीं है। ये बात ध्यान देना है। अप्लाई करने से पहले उनका जो अकाउंट है सिक्स मंथ रेगुलर ट्रांजेक्शन होना चाहिए, समझ रहे हो, रेगुलर ट्रांजेक्शन होना चाहिए, तब जाके आपको जो कि यहाँ पर अप्रूवल मिलेगा। फाइनल बात आती है कि इसे जो कि अप्लाई करने का जो टाइम है, या तो आप रात एक डेढ़ बजे करते हो, दो बजे करते हो, या तीन बजे करते हो, या सुबह सुबह पाँच छः बजे इसे लोन अप्लाई करते हो, तो भाई आपको यहाँ पर अप्रूवल मिल जाती है और इंस्टेंट और इंस्टेंट क्रेडिट हो जाती है। मैंने दोस्तों छः बजे से लेके साढ़े छः बजे के अंदर मैंने किया था, सुबह की मॉर्निंग के टाइम में। मैंने जैसे ही सो के उठा और चलो यार ट्राई करते हैं, तो भाई मेरा जो कि सक्सेसफुल हो गया, मेरा लक खोल गया और मुझे क्रेडिट हो गया। तो भाई आपको ये ध्यान देना है, सुबह सुबह करना है या तो रात को एक दो बजे करना है, क्योंकि सर्वर वो टाइम में फ्री रहती है और सही रहती है। देखो एक तो आधार का सर्वर सही रहती है, एसबीआई बैंक का सर्वर सही रहती है और ओटीपी जाने आने में सर्वर ठीक रहती है, तो उस टाइम में आपका जो कि कहीं पर भी दिक्कत नहीं आएगी। ये बात आपको ध्यान देना है, तब जाके दोस्तों यहाँ पर सक्सेसफुली लोन अप्रूवल पाओगे, पचास हज़ार लोन पाओगे और यहाँ पर किसी भी कस्टमर को दे पाओगे या खुद के लिए लोन अप्लाई कर पाओगे। और मन चाहे जब चाहे तब करोगे तो भाई यहाँ पर आपको अप्रूवल नहीं मिलेगा, मैं हंड्रेड परसेंट आपको लिख के देता हूँ। तो भाई आप बात कर लेते हैं कंप्लीट अप्लाई करने का प्रोसेस, जो कि प्रोसीड बटन दबाने के बाद आगे क्या ऑप्शन खोलती है मैं वो बता देता हूँ। तो भाई वीडियो डिस्क्रिप्शन पर नीचे लिंक है, टेलीग्राम का वहाँ पर लिंक है, वहाँ पर क्लिक करो। मैंने पहले से वो वाला वीडियो बना के रखा है, वो वाला वीडियो जाके देखो, वहाँ पर कंप्लीट बताया है। प्रोसीड बटन जैसे ही दबाते हैं आगे हमें ऑप्शन खोल के आती है और क्या क्या करने के लिए पड़ती है सब कुछ डिटेल में बताया है। तो वहाँ पर जाके कंप्लीट वीडियो देखो और प्रोसेस समझ जाओ। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो थोड़ी सी भी आपको अच्छी लगी, हेल्पफुल लगी, दबा के लाइक कीजिए और चैनल में पहली बार आए तो दोस्तों कुछ इस तरह का नया नया इन्फॉर्मेटिव और हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए वो लाल कलर का बटन दबाओ ना वो सब्सक्राइब कीजिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं कुछ अगले वीडियो में, आज के लिए टाटा एंड बाय बाय, जय हिंद।